आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी MATHS, Chemistry, Physics और बायोलॉजी डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
Statement one में बोला है कि if the f x is a constant function then f inverse x is also a constant function, ठीक है। सो इस बेसिकली इन तीनों स्टेटमेंट में अपने को बताना है कि कौन सा ट्रू है और कौन सा फॉल्स है, ठीक है। सो चलिए पहला स्टेटमेंट देख लेते हैं। फंक्शन क्या दिया हुआ है, कांस्टेंट मान लेते हैं सी है, ठीक है। तो एफ इनवर्स एक्स क्या होगा, तो उसका एफ इनवर्स एक्स क्या होगा, ये वाई इक्वल टू अगर सी है तो वाई की जगह क्या रिप्लेस करते हैं इनवर्स के लिए, एक्स। तो यहाँ पे इसका इनवर्स क्या हो जाएगा, एक्स इक्वल टू सी, ये क्या हो जाएगा एफ इनवर्स एक्स, ठीक है। सो ये इन्होंने बोला है कि ये कांस्टेंट फंक्शन होगा कि नहीं होगा। अब यहाँ पे एक प्रॉब्लम हो गई है कि ये देखिए ये कांस्टेंट फंक्शन था, ये मान लेते हैं मैपिंग किसके अगेंस्ट होती है इनवर्स के निकालने के लिए, वाई इक्वल टू एक्स, ठीक है। तो ये कांस्टेंट लाइन थी अपनी, यहाँ से एक वाई इक्वल टू सी वाली, यहाँ पे ये वाली लाइन कौन सी होगी, ये वाली इस तरह से बनेगी ऐसे, ठीक है, एक्स इक्वल टू सी वाली इसके रेस्पेक्ट में इमेज। सो ठीक है, बट ये क्या है, ये x equal to c is not a not a function, ठीक है। तो ये फंक्शन ही नहीं है, तो बेसिकली ये कांस्टेंट तो आ रहा है लेकिन ये फंक्शन नहीं है। F x equal to c कोई फंक्शन थोड़ी होता है। तो इसका मतलब ये क्या हो गया, ये स्टेटमेंट फॉल्स हो गया, क्योंकि अगर हम यहाँ पे देखें, ये मान लेते हैं ये इनपुट है, ये आउटपुट है, ठीक है। तो x की डिफरेंट वैल्यू के लिए ये यहाँ पे क्या आ रहा है, x, x equal to c, x मतलब कांस्टेंट है। सो वाई की अगर कोई भी वैल्यू अगर मैं डालता हूँ तो x की बस एक ही वैल्यू मिल रही है। यहाँ पे जो आउटपुट है ना, जो सॉरी इनपुट है, इनपुट में सिर्फ मेरे को सिर्फ एक ही वैल्यू मिल रही है डिफरेंट आउटपुट के लिए, ऐसे है, जो कि फंक्शन में ऐसा पॉसिबल होता नहीं है, ठीक है। तो इसका मतलब क्या हो गया, ये स्टेटमेंट फॉल्स हो गया। स्टेटमेंट टू देखते हैं, graph of f x and f inverse x are intersecting then they always intersect on the line of y equal to x. Statement two, graph of f x and f inverse x, ठीक है, ये क्या कर रहे हैं, इंटरसेक्ट कर रहे हैं, ठीक है। अगर ये इंटरसेक्ट कर रहे हैं मतलब एक दूसरे को अगर काट रहे हैं, तो इसका मतलब क्या होगा, आ, ये always intersect on the y equal to x, तो वाई इक्वल टू एक्स पे ये इंटरसेप्ट करते हैं, ऐसा फॉल्स है स्टेटमेंट। क्यों फॉल्स है, यहाँ पे इसका रीजन जानते हैं, ठीक है। मान लेते हैं कोई भी फंक्शन है f x equal to minus x cube, ठीक है, फॉर एन एग्जाम्पल। तो यहाँ पे क्या होगा, इसका ये y equal to minus x cube है, ठीक है, तो इसका अगर एफ इनवर्स एक्स निकालूंगा तो एक्स की जगह वाई एंड वाई की जगह एक्स रिप्लेस करना पड़ेगा। तो मेरे पास यहाँ से क्या आ गया, x equal to minus y cube, ठीक है, यानी y cube equal to minus x. तो यहाँ पे क्या आ गई वाई की वैल्यू माइनस के एक्स की पावर वन बाई थ्री, ठीक है। सो ये आ गई, यानी माइनस ये इस तरह से आ गई। तो ये क्या हो गया, एफ इनवर्स एक्स हो गया मेरा माइनस एक्स की पावर वन बाई थ्री, ठीक है। ये दोनों क्या कर रहे हैं, इंटरसेक्ट कर रहे हैं, यानी दोनों इक्वल होंगे, तो इंटरसेप्टिंग पॉइंट निकालते हैं। तो माइनस एक्स की power one by three equal to क्या होना चाहिए, f inverse x equal to f x, यानी minus x cube minus x का क्यूब, ठीक है। अब मैं क्या करता हूँ, यहाँ पे अगर दोनों तरफ क्यूब करता हूँ, ठीक है, तो ये भी क्यूब होगा, तो ये माइनस एक्स की पावर में क्या आएगा, nine equal to minus x आएगा, ठीक है। तो यहाँ पे मेरे पास क्या आएगा, ये एक्स की power minus nine equal to minus x, तो माइनस से माइनस से कैंसिल आउट हो गया, तो x equal x to the power eight minus one into x equal to zero. तो यहाँ पे क्या आया, x equal to zero, x equal to one और x equal to minus one, ठीक है, तीन वैल्यू आई। अब एक्स इक्वल टू जीरो के लिए बाई f(x की वैल्यू क्या है, जीरो, तो ये जीरो कॉमा जीरो एक पॉइंट। दूसरा point x equal to one के लिए f(x की वैल्यू है वन, सॉरी माइनस वन, और माइनस वन के लिए f(x की वैल्यू वन। तो इसका मतलब क्या हुआ, इसमें देखिए ये जो इंटरसेक्शन पॉइंट है ये तो y इक्वल टू एक्स पे लाई करेगा, ठीक है, और ये y equal to minus x पे लाई करेगा, और ये भी y equal to minus x पे लाई करेगा। इसका मतलब ये दोनों y इक्वल टू एक्स पे लाई नहीं करेंगे, ये करेगा। इसका मतलब यहाँ से हम क्या बोल सकते हैं, बोल सकते हैं कि always inter y equal to x पे लाई नहीं करते हैं, तो ये फॉल्स हो गया, ठीक है। थर्ड देखते हैं, थर्ड में inverse of f x, f x का इनवर्स निकालना है, और f(x क्या है अपना, ये दिया हुआ है x upon one plus mod x, ठीक है। और ये कैसे निकालेंगे, ये देखिए यहाँ पे ये कैसे डिफाइन होगा, x upon one plus x, ठीक है, जब एक्स ग्रेटर देन जीरो हो, और x upon one minus x जब एक्स लेस देन जीरो हो, ठीक है। तो यहाँ पे मेरे पास क्या हो गया, ये f(x इस तरह से हो गया, तो इनका इनवर्स के लिए एक्स को वाई से एंड वाई को एक्स से रिप्लेस करो। तो यहाँ पे पहले इसके हिसाब से जब वाई ग्रेटर देन जीरो हुआ तो यहाँ पे एक्स इक्वल टू क्या आया, y upon one plus y, ठीक है। सो इसका मतलब one plus one upon x क्या हो गया मेरा, one plus y upon y, ठीक है। तो one by y equal to one upon x minus one, तो ये आ गया one minus x upon x equal to one by y. तो यहाँ से मेरा वाई की वैल्यू क्या मिल गई, x upon one minus x, ठीक है। जब वाई ग्रेटर देन जीरो है तो एक्स भी क्या है, ग्रेटर देन जीरो है, ठीक है। सो ये एक्स ग्रेटर देन जीरो के लिए।
और इसी तरह से ये दूसरे इसके इसके लिए निकालना है मेरे को इनवर्स, तो इसके लिए इनवर्स क्या होगा, एक तो यहाँ से तो एक कंडीशन तो ये आई है अपनी, ठीक है। दूसरी कंडीशन कैसे आएगी, वाई अपना दिया हुआ था x upon one minus x, x less than zero के लिए, ठीक है। तो वही एक्स की जगह वाई, वाई की जगह x, y upon one minus y और वाई लेस देन जीरो, ठीक है। सो यहाँ पे मेरा, यहाँ से मेरा वाई अगर निकालूंगा तो मैं सॉल्व करके ये आएगा मेरा x upon one plus x, ठीक है। अब जब वाई जब नेगेटिव है तो ये भी क्या, एक्स क्या होगा, एक्स भी नेगेटिव होगा, ठीक है। तो ये मेरे क्या आ गई कंडीशन टू। तो यहाँ पे हम डायरेक्टली बोल सकता हूँ मैं वाई मेरा एक्स अपॉन वन क्या हो रहा होगा, वन माइनस मॉड एक्स हो रहा होगा, ठीक है। कब, अगर यहाँ पे देखिए अगर एक्स पॉजिटिव हुआ तो ये वन माइनस एक्स होगा और एक्स अगर नेगेटिव हुआ तो वन प्लस एक्स होगा। तो यानी जनरली क्या हो गया ये स्टैंडर्ड फॉर्म में इस तरह का आ गया x upon one minus mod x, और इन्होंने यही बोला x upon one minus mod x, यानी ये क्या हो गया true. Thank you.
Class 6 से 12 से लेके NEET, IIT, JEE, mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।